नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं आपके साथ नीतीश सिंह। aimim के चार विधायक कल राजद में शामिल हो गए, जिसके बाद lalu प्रसाद यादव काफी खुश नजर आए। उन्होंने ट्वीट करते लिख दिया कि अपने लोग जब घर वापस आते हैं तो बेहद खुशी होती है। कहीं ना कहीं lalu प्रसाद यादव ने एम वाई समीकरण को एक बार फिर बताया है। आपको बता दें, ओवैसी के चार विधायक कल राजद में शामिल हो गए हैं, जिसके साथ राजद बिहार की सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है और lalu प्रसाद यादव ने ट्वीट करते खुशी जाहिर की है। इससे पहले भी lalu प्रसाद यादव लगातार एक्टिव मोड में नजर आए हैं। इससे पहले भी आपने देखा था किस तरीके से lalu राबड़ी के आवास पर बैठक, विधायकों की बैठक हुई थी। उसके बाद lalu प्रसाद यादव ने स्पष्ट संदेश दिया था कि बिहार सरकार की जो कमियां हैं, सरकार काम नहीं कर रही है, लगातार आपराधिक गतिविधियां बढ़ रही है और सरकार बड़े-बड़े जो दावे कर रही है, कहीं ना कहीं उन चीज़ों को जनता के बीच पहुंचाने का काम करे। तो विधायक जुटे हुए थे। तो दूसरी तरफ बिहार विधानसभा के मानसून सत्र के दौरान aimim के चार विधायक राजद में शामिल हो गए, जिसके बाद lalu प्रसाद यादव काफी खुश नजर आए। अब ये तस्वीर देखिए, lalu प्रसाद यादव से मिलने ओवैसी के ये चारों विधायक पहुंचे हैं। हालांकि अब ये राजद के हो चुके हैं और वहां पर उन्होंने चप्पल बाहर खोलकर अंदर प्रवेश किया और lalu प्रसाद यादव से मुलाकात की और मुलाकात के जो है कई पिछले दिनों से मायने भी निक-, निकाले जा रहे थे, लेकिन स्पष्ट तौर से देख सकते हैं किस तरीके से lalu प्रसाद यादव बिहार की राजनीति में एक्टिव नजर आ रहे हैं। और यही कारण है कि भाजपा को पिछाड़ कर राजद एक बार फिर बिहार की सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है। 80 सीटें अब राजद के पास है। पिछले दिनों आपने देखा था किस तरीके से मुकेश सहनी की पार्टी वीआईपी के चार विधायक टूट कर चले गए थे, जिसके बाद भाजपा बड़ी पार्टी बनी थी। तो अब ओवैसी के चार विधायक को tejashwi yadav ने अपने पाले में ला लिया है। उसके बाद राजद बड़ी पार्टी बनी है और lalu प्रसाद यादव राजद सुप्रीमो ने खुशी जाहिर की है। खुशी जाहिर करते साफ शब्दों में कहा है कि अपने लोग जब घर वापस आते हैं तो बेहद खुशी होती है। कहीं ना कहीं सीमांचल के इलाके में lalu प्रसाद यादव का एक अच्छा लगाव जो है मुस्लिम परिवार से लगा रहता था और वहां से चार विधायक जो ओवैसी के विधायक थे उन्हें अपने पाले में ला लिया और साबित कर दिया कि lalu yadav की राजनीति अभी भी बिहार में मजबूत है। और यही कारण है कि बिहार की राजनीति की सबसे बड़ी पार्टी इस समय राजद बन चुकी है। आपको बता दें, lalu प्रसाद यादव इन दिनों लगातार पार्टी के विधायक एवं प्रवक्ताओं की क्लास ले रहे हैं और सरकार की नाकामियाओं नाकामी को गिनाते नजर आ रहे हैं। उन्हें बताते हैं कि किस तरीके से जनता के बीच जाना है और जनता तक क्या बात को रखना है, किन बातों के साथ राजद को बड़ी पार्टी जो है वो जनाधार के रूप में भी आने वाले दिनों में दिखाना है। हालांकि राजद पर lalu प्रसाद यादव ने बार बार इस बात को दोहराया है और कहा है कि जनता ने पहले ही tejashwi yadav को मुख्यमंत्री बना दिया था, कहीं ना कहीं जनाधार की चोरी करके एनडीए वाले ने सरकार बना ली। बहरहाल बड़ी तस्वीर यही है कि राजद सुप्रीमो lalu प्रसाद यादव से मिलने aimim के चार विधायक पहुंचे और lalu प्रसाद यादव ने खुशी जाहिर करते कह दिया कि अपने लोग घर वापस आ गए हैं और बेहद खुशी है। हम आपको लगातार ऐसे खबरों से अपडेट कराते हैं, आप बने रहे Live Bihar के साथ। जाते जाते हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो Facebook पेज पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करें। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।